बूम बॉक्स हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बूम बॉक्स पर आज मैं आपको बताने वाली हूँ बजार जैसे मुमोच घर में कैसे बनाए अगर आपको मेरी ये रेस्पी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें कमेंट करें, सेयर करें तो चलिए दोस्तों देर न करते है इसमें किसी हुई सारी सबजें डालेंगे जो मैंने किसका पहले ही रेडी कर ली है ये किसा हुआ पत्ता वो भी है ये किसी हुई गाजर है ये किसी यूई प्याज है ये किसा हुव अधरक है ये बारी कटी हुई हरी मिर्चे ये बारी कटा हुई धनिया है अब इसमें नमक डालेंगे स्वाधनसार मैंने अपने स्वाधनसार डाला है आप अपने स्वाधनसार डाल सकते हैं अब इसमें आदी स्पून काली मिर्च पाउडर लेंगे अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे एक बाउल लेंगे और एक कॉटन का कपड़ा लेंगे इस तरह से अब इसका पानी निकालना है इस तरह से इसका पानी निकालेंगे अच्छे से दबा दबा कर सब्जियें जिससे ड्राइव हो जाएं ये देखी सारी सब्जियें ड्राइव हो चुकी है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ये मटेरियल रेड़ी है देखी गटोरी मैंने मैदा लिये ये नमक लिया है स्वादन सार ये देखी स्पून ओयल लिया है अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें पानी डालते जाएंगे थोड़ा थोड़ा और इसको मारना है आटे को थोड़ा कड़ा ही मारना है और मैंने गैस पर पानी गरम होने रख दिया है और मेरा आटा रेड़ी है अब इसमें और लगा के इसको मिक्स करेंगे अब इसकी लोईयां मना लेंगे छोटी छोटी इस तरह से इसको इस तरह से बे लेंगे और इसको पतला बे लेंगे अब इसमें सारी सबजियां रखेंगे मिक्स की हुई सबजियां मुमोज को इस तरह से बनाएंगे लेट लगाते हुए इसको इस तरह से बंद करेंगे ये मुमोज की सेप में बन गया है ये मुमोज रेडी है ये बने हुए मुमोज है पानी भी गरम हो चुका है अब इस पर एक चलनी रखेंगे और इसमें अच्छे से तेल लगाएंगे इसको चार दरब अच्छे से लगाना है जिससे मुमोज चिपके नहीं अब रेडी क्यों है मुमोज इसमें रखेंगे देखी इस तरह से मुमोज रखना है थोड़ी दूर दूर पर जिससे इसमें इस्टीम अच्छे से लग सके और सारी मुमोज पक्च जाएं अब मैंने गैस फुल कर दी है इसको प्लेट से ढखकर रख दूंगी 15 मिनट के लिए 15 मिनट हो चुके हैं अब मैं इसको खोल कर देखूंगी यह मुमोज देखिए पक्कर रेडी हैं अब मैं इसको प्लेट में निकाल लूंगी यह देखिए मुमोज रेडी हैं अगर आप मुमोज की चतनी की रेश्पी जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं